आपको स्वाथ है फ्रेंट्स यह देखे आज संडे था यह मैंने सब टहनिया इस्ट्रा काट दी हैं और यहां से जो यह पुराने ऐसे पौधे हो गए थी इनको मैंने हटा दिया है यहां से फिर इनको नई ग्रोथ होगी अच्छे फ्लावर आएंगे यह बहुत घना था हटा दिये हैं यह और इसको मैंने बांधा है और इसको मैंने गोडा किया है इसका भी फ्लावर मैंने यह हटा दिया है बासी कि यहां से यह देखे ग्रोथ होगी मैंने पत्ति फ्लावर हटाया है अब यह कलिया यह बन गई है इधर यह कलिया इनको मोका मिलेगा बड़ी हो करने के लिए ये और इन में फ्लावर आ रहे हैं अभी इसके लिए हमने पॉट त्यार किया है ये ट्रांस्प्रांट करेंगे डेहलिया को इनके भी मैंने कुछ पुराने बासी फ्लावर हटा दिया है अभी इसका गोडा रह गया है सेश कुछ गोड़ा किये और फ्रेंस यह टमाटर की हमने यहyi प्रून किये हैं यह बहुत सारी ब्र्छ ही देखिए अभी मैंने यहां से यह प्रून कर दिया यह देखिए तो जब यह नई ब्रांच आती है तो फिर ऐसे बड़े बड़े यह टमाटर मिलते हैं बहुत ज्यादा गुच्छों में और यहां से भी यह देखिए अभी ताजी हमने कट किया है कई सारे ब्रांच हमने यहां से काटे हैं यह देखिए यह तो पुराना ही पौधा मैंने वीडियो कई बार सेर किया तो फिर इस तरह के जैसे ही नई ब्रांच आती हैं तो यह यह देखिए यहां से जो एश्टा ब्रांच थी जिसका हमने टमाटर ले लिया है तो सब यह काटते चले गए और यह गोडा भी टमाटर में हमने किया है प्लांट में कल मैंने यहां की सफाई की तुलसी जी के पास की और पुरानी टहनी मैंने ऐसे तोड़के रग दी हैं तो इसके कुछ चंदर बना लेंगे कुछ दीपक जलाने के लिए आ जाएंगे इनकी जो सूखी ब्रांच और बाकी मैं पॉट में भर के जब तुलसी जी के लिए फिर इस्तिमाल कर लेंगे पुराने पॉट में इसको भर देंगे दिरे दिरे डीकंपोज होगा और खात का काम करेंगी अभी यह हम इसमें गोभी में भी हमने गोडा किया है यह देखे बहुत ही अची हमको गोभी मिल रही भैज यह देख़िये अच्छे साइस के फ्लावर बन रहे थे तैसे लियुक्त है और यहां से कई तोड भी लिये कुछ यह गेंदा के पौधे हम लगाएं और फ्रेंट्स इधर ने यह लहसुन लगाए हैं इधर प्याज लगे हैं और इधर से यह मैंने घास जो बत्धु अब अगरा इस्टा घास निकाल आई थी उनको साफ करके मैं यहां और जो है प्याज और लहसुन लगा दूंगी फ्रेंट्स इन टमाटरों से जो पुराने पत्ते नीचे के ब्रांच जो थे ये मैंने हटा दिये हैं इसलिए कि इनकी जो है ग्रोध तेज हो इनकी जो एनरजी बेस्ट हो रही थी वो बच जाए जो पुराने पत्ते क्योंकि नए पत्ते बहुत जरूरी है जब नए पत्ते आ गए तो हम जो पुराने नीचे के थे पौधा था यह हमारा खराब हो गया था तो मैंने इसको भी यह फंगी साइड पानी में इसको किया फिर इधर भी डुबो दिये और इसकी जड़े सूख गई है अब इसमें हम यह वेस्ट मटेरियल डाल के इस पौधे को लगाएंगे क्योंकि इसकी जो मिट्टी हम नरसरी से इसके पहले इसमें बारिस हुई तो यह पानी फस गया था बहुत ज्यादा और यह बहुत ही साफ्ट पौध होता है बहुत ही अच्छा था हमने कई बार वीडियो शेयर किया आज इसको भी ठीक करेंगे यह हमने वेस्ट मटेरियल डाल दिया है तो दोस्तों आज हमने बस और यह पाइकाम किये नमजकार लू फ्रेंड्स यह हमने नहीं को अधेने करेंगे दोस्तों को बखाने धाल दिया यह दोस्तों सरे तरह ये ब्रांच धेरो हैं इन सब में फ्लावार आएंगे ये देखे चारो तरब से तो ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे इसलिए हमने इसको गहरा पाट नहीं लिया है और अगर जरूरत पड़ेगी भविश में तो फिर हम बड़ा पाट भी ले लेंगे फिल हाल हमारे पा इसकी ब्रांच होती है और जड़ भी जो है इनकी जो कंद टाइप के बनते हैं वह पानी से गल जाते हैं और हम लोग नीचे थोड़ा वेश्ट तो डाल देते हैं वेश्ट क्या है नीचे गीला रहा आता है और उपर से हमको मिट्टी शूखी दिखती है उपर की भुरुर निकलाई है यह देखिए लेकिन थोड़ा दो-चार दिन और इनकी जड़े वह हो जाए तो मिट्टी से निकाले नहीं तो फिर क्या है पुरी तरह से बन जाया नहीं तो शेट नहीं होगा ऐसे ही मैं और दो-तीन लगाई हूं और देखे यहां जो था मैंने पूरा क्लीन कर लगाया था छोटे बिल्कुल छोटे पौधे थे ऐसे थोड़ा इससे हलका बड़े हुए थे देखे इनमें यह कलिया बनने लगी है और यह देखिए धर से यह ग्रोथ भीनकी हो गई है मैंने खाद बहुत अच्छा से दिया था अब इन पत्तों को हम यह देखे सुखा ल